हेलो फ्रेंट्स में धीरज आप सभी को मेरे यूटूब तेने धीरज स्टेजिटूब में स्वागत हैं हम भी हार बोट का इंटरमीडियेट अर्था इंटर का मोडर पेपर ओफिसर लेकर आया हैं हिस्टी का यह इतिहास का मोडर सेट हैं और जो 2020 में एक्जाम देंगे उन लोग के रिए हैं बिहार बोट ने दो दिन पहले ही यह से निकाले हैं तो हम इसमें अब्जेक्टिव का बताएंगे अब्जेक्टिव साथ है जिसमें से वहां आपको पचासी का उतर देना होगा तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं हाँ यहां आप देख सकते हैं पहले कि एक से साथ तक अब्जेक्टिव रहेंगे जिसमें से आपको पाचासी का उतर देना है और यह पचास मार्क्ष का रहेंगे ठीक हैं तो पहला बताते हैं है प्रकाशन संक्या एक बोलना है अब्जेक्टिव का मोहन जोदरों की खुज 1922 इस्प में किसी ने की थी तो राखल दास मनर जी ने की थी 22 ी में मोहन जोदोरों कि खुछ राकर दर्स बन बना जीश ने की थि टिक तुसरा ना प्रस्ण बोलता है कि ये खिस भासां का सब्द है मोहन जोदोरों किस भासा का सब्द है तो मोहन जोदरों Dollarizaris Sindi भासा सब्द है यह मोहन जोद्रों का अर्थ होता है कि मुर्दों कटीला और यह भासा सिंधी भासा का सब्द्ध है अमला नंद घोस ने की थी हनुमान गड मतलब कि यह काली बंगा काली बंगन की खुचकी स्कोन किया था तो अमला नंद घोस ने किया था मतलब कि 1952 में 1952 में काली बंगा 1952 में खुच की थी ठीक हनुमान गड जीले में पड़ता यह अमला नंद घोस ने की थी जो राज्था में है काली बंगन चार्म प्रस्ण बोला है कि कि सिंदू घाटी सभेता में हलका परमान किस अस्थान पर मिला है सिंदू घाटी सभेता में हलका परमान किस अस्थान में तो सिंदूगाटिस सबस्टा में हलका परमान की जिले मिला है मतलब कौन से मिला है तो काली बंगन से मिला है पास्तेन वर्ट सम्मूंद्र गुब्त की तुलना कि सी रूपिय सासक से की जाती है तो निपोलियों जाती है मतलब समुद्र कोई ही नियपोलियन कहा जाता है तो तो नियपोलियन चेकी जाती यह पांच का अप्सण भी होगा कि अपने स्वयम के खर्चे से सूड़ दर्शन जिल की मरबत किसी ने करवाई अपने स्वयम के खर्चे से सूड़ दर्शन जिल सूड़ दर्शन जिल की मरबत किसी ने करवाई तो अप्सण सी होगा रुद्र दमन मतलब कौन है रुद्र दमन अपने स्वयम के खर्चे से सूड़ दर्शन जील की मरबत जीर बोल रहा है बांद नहीं बोलना जील याद रखे जील बोले तो रुद्र यदि अपने बोले कि इसमें सुर्दरशन बांद कीमनमत किसी ने करवाई तो मतलब बांद बोले तो असकंद गुप्थ है लेकिन यहां जील बोल रहा है परस्ट में असकंद मतलब कि अपने स्वयम के खर्जे से सूट दरसंद जील कि मरमत किसी ने करवाई तो रूद्र दमन ने करवाई थी ऑप्षन छे का मतलब परस्ट संगाच छे का ऑप्षन सी होगा कि अप्षन बोल रहा है कि पाटली पुत्र नगर के अस्थापना किस नदी के संगंबर की गए थी तो पार्टली पुत्र नगर के अस्थापना गंगा-एड-уют-अदि कि संगंबर की गए थी गंगा और सोन नदी और संगंबर की गए थी तो गंगा और सो नदी के संगंबर की गए थी जिसकी मतलिए अजाथ सत्रू ने 490-467 पुर्व में किया थं ला इंडिका के लेखक कौन है तो मेगा अस्थनीज इंडिका के लेखक मेगा अस्थनीज है नौर प्रस्ब बोला असूख किस वंस का सा सकता तो आशूक मौरिय मौरिय मंस का अर्जुन की भी पति नी थे नहें थी आर्थत इनिमेसे सब्सक्वाइपोसणि दिश दुरो। तो तो समय की तरो पती रोपदि जो पिताजी से दुरौपद इसमें अगनी कुंद टौपती के जनब हुआ मतलब महादेव सवर्व मांगा कि मुझे मतलब मुझे साधी योग मतलब की अच्छे पती चाहिए तो उसने मतलब मतलब यह बात पांच वर संकर जी से बोले तो संकर जी ने मतलब बोले तथास्तु मतलब तो बोले कि तुम्हारे अगले जनम में मतलब की मतलब इसी जनम में पांच मतलब तुम्हारे पती होगे जिसमें से पांच पंडव पांच पंडव अर्थात पांच पर्दम पंडव जो पहला पंडव हो गया पहला पहला पंडव बारा भाई था जो युद्विश्टिर सकेंद भाई भीम तिसरा अरजुन चौथा नकूल और पाचमा साध्य भाई थे तो यह मतलब कि यह 500 भाई से साध्य किया गया तो इसमें याद रखेगा कि 500 भाई में से जिसका ऑप्शन दिया हो अरजुन भीम नकूल और युद्विश्टिर और मतलब कि और कौन गया साध्य तो यह पांचू है तो यह भीम और नकूल अर्था-3 में से सब होगा 11 में प्रस्वन बोला है कि अभी मनियू किसका पूत्र था अभी मनियू किसका पूत्र था तो अभी अब ये इसमें बताने हैं तो अभी मानू किस अरजुन का पुद्र था माहा renewal के लेकर कौन है बारव में बला तो माहा भाध के लेकर कोन कुम है जीने है माहाध की रचना मतलब की था तो माहाभाध के लिखकों 12 के लिए जो 2020 में एक्जाम देंगे विहार बोट का उनके लिए कुर्स भी स्टार्ट होनी वाला है और हम अपने चैनल पर बहुत सारे सब्जेक्ट का परहा भी चुके हैं और बहुत बढ़िया चीज़ा पर रहा हैं जिसमें अपको चलेंज के साथ बोले हुए हैं कि हमारे चैनल पर रहिएगा तो अब्जेक्टिव कम सब्जेक्ट का पचास में से पचास आपको अब्जेक्टिव के साथ हम बोले हैं तो हमारे चैनल पर जूर जाईए यदि मतलब जो फ्रेंट्स मतलब जूर गया है लेकिन वहां वीडियो ने देखती एक्टिव नहीं है तो व भी हारण में आना ही चाहिए और आप रोण चैनल पर जूर जाहिये और सभी वीडियो को अफेम नहीं कि अपने NICK माक्स इस बार सभी विदार्थी को लेकर आएंगे और सूच के लिए सूच भी लिए हैं और बनिया से माक्स दिलवाएंगे तो चैनल पर जोएन हो जाईए चाल यह प्रसंद कि तेरा नमा प्रस्थं बोले हैं कि गवटम बुद को ग्यान की प्राप्ति कहां हुई थी तो बहुत कम बुद को ग्यान की प्राप्ति पीपर के नीचे हुई थी चौवजानम्म प्रस्टम बोला है तिरी पीटक किस धर्म से संबंधित है तो प्रस्टम पंद्रा बोला है कि अकबर नमा के लेखा कौन है तो अबूल फजर कृत अकबर नामा के लेकर कोने अबूल फजर कृत सुलानम प्रस्ण बोला है कि तंबाकू पर किस सासक ने परतिबंद लगाया तो जहांगी ने और प्रस्ण और एक और रहेगा कोचन की तंबाकू का सेवन सरोपर्थम किसी ने किया तो सेवन मतलब कि खाना स्टार्ट किया तो इसमें परतिबंद की बात वोड़ा है सात्रानम प्रस्ण बोला है कि कुटू मिनार का निर्मान किसने आरहम किया तो कुटू बुदिन एबक ने कुटू मिनार का निर्मान आरहम किया कुटू मिनार का निर्मान कुटू बुदिन एबक ने किया था अठारा नमर प्रस्टन हुमायू का भाई कौन था तो हुमायू का भाई कौन था तो हुमायू का भाई मतलब की कामरान असकरी हिंडाल यह सब मतलब सबी थे मतलब की हुमायू के टोटल पांस भाई थे हुमायू कामरान हिंडाल मिर्जा खलीर मिर्जा और असकरी मिर्जा य और हिमायू मतलब की बाबर के बेटे थे ठीक बाबर के बेटा हिमायू तो हिमायू का पांस को पुत्र थे जिसमें से आपको कामरान दिया हुआ है असकरी दी असकरी मिर्जा का दिया हुआ है और हिंदाल मिर्जा का दिया हुआ है और उसमें कामरान मतलब एक तो हिंदाल मिर्जा खलीर मिर्जा असकरी मिर्जा और कामरान यह सब मतलब यह सब मतलब की भाई सब और हिमाईू की पिदागनां बाबर था तो प्रक्रमाराइब की भारत का प्रथम मुगल समराइब भाबर था उनिशना का ओप्सन ए होगा बिस नहों बोल रहा है कि तजुक ए बाबरी किसने लिखी तजुक ए बाबरी किसने लिखी तो बिस का तजुक ए बाबरी बाबर नहीं लिखा था अर्थात तजूक इबाबरी को हम बाबर नामा के नाम से भी जानते है भारत के मुगल समराजे के संस्थापक बाबर की आत्म लिखित जिवनी है जो की तुरकी भासा में लिखा गया था कि 21 परसन बोला है दीन एलाई धर्म किसे संबंदी थे तो दीन एलाई धर्म अकवर से संबंदी थे दीन एलाई धर्म किसे संबंदी थे अकवर से दीन एलाई धर्म में जितने भी धर्म सबी धर्म को लिखा गया था और यह दीन एलाई धर्म अकवर बहुत अच्छा मतलब सभी धर्म को इसमें जोरा गया था है प्रैस्ट बोलगा है विजै नगर समराजी की अस्थापना कभ हुई थी तब विजै नगर समराजी के स्थामना 1337 GPS में कि थी यह दोनों मतलब की दो भाई हर्यर अरभुक्का दो दोनों भाइधे दोनों भाइव ने विजय नगर समराजी के अस्थामना किया था ला है कि विरुपाक्स मंदिर कहां इस्तित है तो विजय नगर के सासक ने अपने आपको क्या कहा तो विजय नगर के सासक इस जो राजा थे किसंदेवराः वाड़ा कास्ट की तो वहां कि मतलब जो जनता थे उस पर स Can करता था ड़े बह yılका सम्राथ हो का संड करता था किस दिबराइस सबी सासब को को मतलब अंत्र करके वहां मतलब कि सभी जनता को सवतंद्र करवाया था तो वहां के सभी जनता ने अपने आपको राय काना स्टार्ट कर दिया तो विजय नगर के सासक साचक को अपने आपको क्या कहा है तो विजय नगर के साचक ने अपने आपको राय कहा है पाशीस नमर बोला है विश्णु को अपने पती कौन मानती थी तो विश्णु को अपने पती मीरा भी मानती थी अंडाल भी मानती थी कराईकल भी मानती थी अर्था थीन में से सभी हो तो रामानंद के तो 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 बारा सिस्य तो थी तो रामानंद के तो जी कि अव्तार थे बाबाबा धुर्ण दास परहाद प्रहाद जी के अवतार थे प्रहाद जो होली का मतलब होता है तो इसमें पुझा किया जाता है तो कबीर परलाद जी का अवतार थे धन्ना तो यह धन्ना धन्ना जाट यह मतलब राज थन कर थे धन्ना जात तो यह राजा बली राजा बली जी के अवतार थे और पीपा तो यह पीपा राजहामनु की अवतार थे अवतार पिपा थे तो इसमें के शिश्चे कुम थे तरफी बिक्ता सब्सक्राइब गानुच तो लिया की दगर का है तो अजंज मेर मेर मतलब की राजिस्तान में पड़ता है तो निजामुदिन ओल्या की दरगा अजमेर में थे अठाइसनों प्रस्टन बोला है कि इबन बतूता किस देश का यात्री था इबन बतूता किस देश का यात्री था इबन बतूता मौरोको का यात्री था किताब उल्रहला में किसका यात्रा का विर्वतान्त मिलता है इंव्न बतार विर्वतर हम सairs रहराँ में 30 snowfall तेसा व्न परसंद में किसके सासनकार में भारत आया था इंव्न बतार किसके सासनकार में भारत आया था तो मोहांमत बीन तुगलक के सासनकाल में इनम्न बत्युता भारत आया था एक 131 प्रस्थन जला ना कि just idiOC इंडिया कंपरी के अस्थामना कभी थी इस्थना E एक 137 प्रस्थन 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 बोला संथार विद्रोह का नेता कौन था संथाल विद्रोह कानेता कौन था तो संथाल विद्रोह कानेता कौन था सिद्धू एवं कानू था संथाल विद्रोह कानेता शिद्धू एवं कानू था आघक थैस तैस प्रसंण बोल रहा है कि महल वारी बंदोबस्त को किसने लागों किया हमाहल वारी बंदोबस्त को तो इन में से मतलब माल्टीन बर्ड होगा वुकानंड रीड वगा लेकिन याद रखे ग्या चाहिए ज driven बंदोबस्त मतलब कि हॉल्ट मैंकेजी भी था उसमें हॉल्ट मैंकेजी तो महलवारी बंदोबस्त किसने लागो किया तो माल्टिन बर्ड वोकानन रीड हॉल्ट मैंकेजी भी आता है तो इसमें से सभी होगा ते तेडीसानों प्रेस्तवं प्ला है कि मॉल्जला विद्रो का कुं था हुआ यदाकनाches न कि सवाइब सम्दादेन मुस्सक्राइब करना क्या थे और तर्थ क how दित करनाडेन हमद्र प्रश्ण कर्क लिएन अधिसора प्रेस्त कि नियुकर का Node का अर्थ होता है दामिन इको का का अर्थ होता है तो दामिन इको का अर्थ होता भू भाग 35 का एह होगा 37 प्रसंद बोला है कि बिहार में 1857 के विद्रो का नेता कौन था बिहार में 1857 के विद्रो का नेता कौन था तो आप्शन परचान घिं राजंद पर्षात तो नहीं हुआ जीलिबन भी नहीं है लिए सिरकिश्ड नहीं है तो इन से उप्यार है इन में से कोई नहीं होगा भिहार में 1857 की के नीतां तो भूर में 1855 के विद्रो कानेता फीर कुवर शिंग इसका एंसर होगा वीर कुवर सिंग वीर कुवर कुवर मतलब की 25 temp के विद्रो कानेत घी से थीक ठीए शिथ प्राणी लक्ष्मिया को सभीली के नाम से जानते हैं मनी मनिक कर निका के नाम से भी जानते हैं अर्षात इनी में से सभी कि अर्टिशन प्रस्ण बोल लाए कि 1857 के विद्रों को किसने पर्थम भारतिय सवतंतरता संग्राम कहा तो काल माक्स ने कहा मतलब 1857 के विद्रों को पर्थम भारतिय सवतंतरता संग्राम काल माक्स ने कहा अर्टिश का ए होगा उन्चालिशन प्रस्ण बोल लाए कि 1857 की क्रांथी आरंब कभ हुई थी तो 1857 की क्रांथी कभ आरंब हुई थी तो दस मैज़ को 1857 की क्रांथी आरहम हुई थी अप्सन ए होगा चालिशन प्रस्ण बोल ला है कि कलकाता में अंग्रेजों के कीला का नाम क्या था तो 40 का फोल्टी विल्यम होगा कलकता में अंग्रेजों के किला का नां क्या कहा तो होगा ती जो हुगली नदी के पूर्वी किनारे पर बनाया गया था इसे इंग्लियन के राजा विलियम तिर्तिय के नाम से मतलब मतलब यह नाम पर बनाया गया था ठीक है मतलब कौन फोल्ट विलियम हुगली नदी के पुर्वी किनारे पर बनाया गया है जो इंग्लियन के राजा विलियम तिर्तिय के नाम पर बनाया गया दिधुख है विलियूम फोल्ट जिस्टीक का एकतालीष्टम प्रस्टंлаг रहा हैं कि भारत की रहागा निकलगत्ता से दिली कभ अस्थांधिर्थ की गए थी तो 1909 नहीं होगा 1910 भी नहीं अपशन दूरीच ब्रस्टन इनकिर्धानी खोले नहीं लेकिन भारत कि रहागा रह तो एक अप्रेल 1912 को अस्थांतित कलकता से दिली हुआ था तो अप्शन 1912 रहेगा अच यह जना बनी तो 1911 में कलकता से डिली का अस्थांतिति किया गया था थी ऑप्शन डी होगा ठीक हुई तो सवनुद्रार्ट बोल्लायों ने गुओ पर अधिकार किया तो में की वाज्कों डीगामा था सटरा मय 1498 को वाज्कौ डीगामा ने भाइद पहुंचा था कि चावारेश नोपरसन बोल चाव जंगना कभल ला है कि अखिल भारती अस्तर पर पहली जंगना तो अथारासो हैत्र को सभ्लेश्यक्र दनीहे हैं तो महत्मा गांधी कि तो किस भाचा में हैं तो गुजराती में महतमागान कतो के महतमागान्धी की आत्म कता इस भाचां से साथ में अपरिका वापस लॉटा तो 1915 में महत्माइगांदी अपनी पूरी पढ़ाय करके 1915 को दक्सिन अपरिका से भारताया था कि चंपार्ण सत्यागरा का संबंद किस राजे से हैं तो चंपार्ण सत्यागरा सबसे पर समस्पार्ण सत्यागरों बिहार में हुआ था चंपार्ण सत्यागरा का संबंद किस राजे से है तो बिहार से है जो 1917 हिप में हुआ था चंपार्ण सत्यागरा 84 ॉप्रण बोला कि दिलि चलो का नारा कि किस ने दिया था तो शुबास्ट्र भोष ने चलू में प्रस्ण बोला है उनीजो सत्रा में गंधी जी किसके अनुरूद पर चमपारण गये तो यह राज कुमार शुकल के अनुरूद पर मतलब की मिटिंग में एक पर गए वे थे तो राजकुमार शुक्ल ने मतलब की बिहार के चंपारन जीले के बारे में कुछ बाते बताएं वहां की खेतो पनील की जबरदस्ति मतलब अंग्रेजों को द्वारा मतलब की गलत काम होता है तो यह राजकुमार शुक्ल महतमा चालने लिए राजकुमार शुक्ल ने यह बास को टाल दी हैं दो तीन वार बोले फिर टाल दिये लेकिन जबरदस्ति राजकुमार शुक्ल महतमारी कंद्धी को लेकर आयए RJयो्यतै महतमाग गांधी ने हैं सायवहग आंदोलन किस वर्थे स्थ आर्हम किया त價 गांदी नो किस प्राइस प्रस्थ प्रीषणDS बोला पुना समलों कीस वर्ष हुआ था कुना सम्जुता 1932 में हुआ था निसीन मित्रा उना सम्म ενद्रेस को अम्यद्कध के भिच mature 5000 सप्थेम्बर 2932 को पुने की जेल में Cornelia भाग की जेल में जेल में हुआ ठिक भी मरा उनत्रा उम्यद कर मतलगान्दी केभिच में समझता है 1932 को वाता 24 सब्टैम्बर को बावन प्रसन बोला संविड़ी अवग्यां दोलन का आरम किसी ने किया था सब बता भी आंदोलन वाता है महतमागांधी ने आरम किया था तीरपन प्रसंद बोला कि सुभा चंद्र भूस भारतियाक राष्ट्रेक अंग्रेश के अधियक्स कबने तो प्रसंद भूला उनीचारी सपी में फॉर्ट भॉर्ड भॉल्ड ब्लोक की स्थापना किस ने की थी तो सुभा चंद्र भूस नहीं फॉर्ड बलोक की सपना की थी हैं चंपन प्रसंद बोल लाएं मुसिल्मलीं की संथ banco किस वर्प हुईतीतों उनीस्ड़ से इस्व को वा था मुसिलिम की संथमाथी संबर 1903 को ढांगा बगलादीस में वणाथा कि भारती राष्ट्रे कंग्रेश के अस्थापना कब हुई थी तो 1885 स्पी को भारती राष्ट्रे कंग्रेश के अस्थापना हुई थी ठीक सपन का अप्शन ए होगा संतावनमंप प्रशन बोल आ एक कि केविनेट मिशन किस वर्ष भारता आए था तो और प्रसन की प्रारूप सिमिती के अधियक्स कौन थे तो भीम्रा उम्मेदिकर साथ उन्सट नमर प्रस्म बोला है कि भात को गन्त कब गंतंत्र घोजित किया गया तो गंतंत्र सब्सक्राइब सवधान नियम स्थापना हुआ सविधान सभी सब्सक्राइब सब्सक्राइब口 को कब गंतंत्र खुषित किया गया तो सब्सक्राइब परिशान को और पर राश्यस रंग्या सब्सक्राइब का परännबब ऑठोच बहुतन्त्र भानें 100 adversary aboloud राश्ट पर्शाद की जो डॉक्टर राजेंद्र परसाद सोतंद्र भारत के पर्थम राश्पति थे तो हमें कमेंड करके बताईए कि या मतलब की वीडियो आपको कैसा लगा और जो फ्रेंड्स या पूरा वीडियो देखे वह हमें कमेंड करके बताईए और हम मतलब कि वह हमारे नजरों में रहे हैं और किसने पूरा सिखा ठी तो हो हमें बताईए और सभी वीडियो का डिसक्रिप्वे बॉक्स में लिंकवे दिया हुआ है लिंक ऑंसे लिंक थुरों आप सब पहुंच सकते हैं ठो ठैंक्स वर वासिन धन्यवाद विडियो देखने के लिए और अपने 12 का तैयारी हमारे चैनल पे किजिए हूँ